Next example is caesium halide देख लेते हैं। हमने देखा इसका रॉक सॉल्ट स्ट्रक्चर नहीं होता है, even though this is alkali metal halide, ठीक है। सो इसका कैसा होता है? Cesium halide C S C L हो सकता है, सी एस बी आर हो सकता है, सी एस आई हो सकता है। In the crystals of halides of caesium, halide ion form simple cubic या प्रिमिटिव लैटिस। इसमें सिंपल क्यूबिक लैटिस बनाएगा halide ion, and body centre is occupied by caesium plus ion. तो पहली बात तो ये बताओ, सीजियम प्लस बड़ा होता है कि सी एल माइनस? तो answer is C S plus बड़ा होता है। सो, अपन बोल सकते हैं इसका स्ट्रक्चर कैसे बनेगा। इस बार येलो जो अपने पास स्फेयर है वो हैलाइड आयन है और जो अपने पास, अ, रेड स्फेयर है वो सीजियम प्लस है। तो मैंने बताया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इससे क्या बन गया? सिंपल क्यूबिक लैटिस। किसने बनाया? हैलाइड आयन ने। और यहाँ बीचों बीच क्या आ जाएगा अपना? सीजियम का ion. This is the structure of caesium halide. इस तरीके से बनता है। अब कुछ बच्चे बोलते हैं सर इसमें आपने उल्टा बना दिया, आपने बोला बड़ा वाले लैटिस बनाता है, छोटा वाला वाइड बनाता है। इसमें सिमेट्रिकल है, पता है, फर्क नहीं पड़ता। जैसे एक बड़ा एटम यहाँ पर होगा सीजियम का, एक यहाँ, एक यहाँ, चार, चार बाहर होंगे, उनके बीच में एक ये वाला बोल सकते हो। ये एकदम सिमेट्रिकल है, तुम उसको भी देख के कर सकते हो, सेम सेम ही आएगा। तुम ऐसा बना सकते हो कि कॉर्नर्स पर रख दो सीजियम, बीच में रख दो हैलाइड आयन, फर्क नहीं पड़ेगा। बट ऐसा बनाते हैं, ऐसा बनाया है मैंने, समझ में आ रहा है? सो, याद रखना है, इन सीजियम हेलाइड्स लैटिस कौन बनाता है? हैलाइड आयन। कौन सा? सिंपल क्यूबिक या प्रिमिटिव। और जो बॉडी सेंटर होता है वहां पर क्या आता है? सीजियम प्लस आयन। ऐसे याद रखना है। तो अब अपन निकालते हैं इनका contribution. The contribution of halide ion per unit cell कितना होगा भाई? आठ हैं, कंट्रीब्यूशन वन बाई एट वाले, eight into one by eight कितना हो गया? वन। बॉडी सेंटर पे एक रखा है भाई, एकदम बीचों बीच है, कितना कंट्रीब्यूशन आएगा? Full one into one, one आ गया। फॉर्मूला क्या हो जाएगा? रेशियो क्या आ गया इन दोनों का? One is to one. Formula क्या हो जाएगा? C S X. Therefore formula is caesium X, कुछ भी सीजियम बी आर हो सकता है, सी एस एफ कुछ भी हो सकता है, बट सीजियम का हाईलाइट होना चाहिए, ठीक है। फिर coordination number निकालते हैं, साफ साफ दिख रहा है। Coordination number of caesium plus बताओ कितना आएगा? एट। देखो ना, ये आठ को टच कर रहा है, साफ साफ बीच में रखा है, आठ को टच कर रहा है, एट आएगा। और पक्का पता पड़ेगा अगर ये एट है तो दूसरे वाले का भी एट ही होना चाहिए। बट अपन चेक कर लेते हैं। मैंने बताया था कि यहाँ एक है, एक एटम यहाँ होगा, यहाँ होगा, यहाँ होगा, चार बाहर होंगे, मतलब ये वाला आठ बॉडी सेंटर वाले सी एस प्लस को टच कर रहा होगा, ये वाला, ये वाला भी आठ को टच करेगा, ये एक दो तीन चार, चार बाहर। अगर पीछे वाले की बात करें तो एक दो तीन चार, चार पीछे, coordination number आठ ही आएगा।